हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों आज हम सभी हल करेंगे हमारे विषय गणित की WORKSHEET, सारांशित मूल्यांकन पहला। बच्चों कक्षा है हमारी दो, समय रहेगा बच्चों आपका एक घंटे का, अधिकतम अंक है पच्चीस। तो बच्चों आपको मैं यहाँ बताना चाह रही हूँ कि किस किस तरह के आपके प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, ठीक है बच्चों। तो पहला प्रश्न है बच्चों, सही विकल्प का चुनाव कीजिए। ये बच्चों आपका पाँच अंक का ये प्रश्न रहेगा, सही विकल्प आपको चुनना है। बीस में अगर दस जोड़ेंगे तो क्या आएगा? इनमें से कौन सी वस्तु लंबी है? सैंतालीस में से बच्चों क्या घटाएंगे कि चालीस आए? अगला है बच्चों, इनमें से कौन सी वस्तु का भार आप नहीं उठा सकते? तो बच्चों आपको बताना है कि किस वस्तु का वजन यानी भार यानी वजन आप नहीं उठा सकते। बच्चों ये किस जानवर के पैरों के निशान हैं? तो आपको सही उत्तर पे सही का निशान लगाना है। अगला प्रश्न है बच्चों, सही के लिए सही और गलत के लिए गलत का निशान लगाइए। बच्चों ये भी आपका पाँच अंकों का प्रश्न रहेगा, ठीक है। पहला है, क्या ये सेब की प्रतिलिपि है? बच्चों आपको बताना है क्या ये सेब की प्रतिलिपि है, कि सही है तो सही, गलत है तो गलत का निशान लगाएं। क्या आप अपने सिर के बालों को गिन सकते हैं? दस में अगर जीरो जोड़ेंगे तो क्या दस आएगा? बच्चों इन तिल्लियों को गिनेंगे तो क्या ये पंद्रह हैं? और ये क्या ये दस के समूह में है? तो आपको इनके आगे सही और गलत का निशान लगाना है। अगला प्रश्न है बच्चों, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। बच्चों ये आपके दस अंकों का प्रश्न है, एक प्रश्न आपका दो नंबर का है। पहली चार वस्तुओं के नाम लिखिए। बच्चों इनमें से आपको बहुत सारी वस्तु दी गई है, इनमें पहली चार वस्तुओं के आपको नाम लिखने हैं। क्रमबद्धता में पूरा कीजिए। क्रमबद्धता में बच्चों आपको ये पूरा करना है, पाँच, दस, पंद्रह। इसके बाद यहाँ पे क्या आएगा, आपको अंक लिखने हैं। भारी या हल्के के आधार पर खाली स्थान में वस्तु का नाम लिखिए। बच्चों आपको भारी वस्तु का यहाँ और हल्की वस्तु का यहाँ पे नाम लिखना है। अगला प्रश्न है बच्चों, गिन कर ली जाने वाली और तोल कर ली जाने वाली दो दो वस्तुओं के नाम लिखिए। तो बच्चों आपको यहाँ पर वस्तु का प्रकार, गिन कर ली जाने वाली वस्तुओं के नाम यहाँ लिखने हैं दो वस्तु के, और तोल कर ली जाने वाली दो वस्तुओं के नाम आपको यहाँ लिखने हैं। अगला प्रश्न पंद्रह है, तुम नहाने के लिए कितने मग पानी इस्तेमाल करते हो, यहाँ आपको बताना है। अगला प्रश्न सोलह है बच्चों, बीच वाली वस्तु का चित्र अपनी कॉपी में बनाइए। ये भी आपका बच्चों दो अंकों का प्रश्न है कि बीच वाली जो वस्तु है उसका चित्र आपको अपनी कॉपी में बनाना है।
अगला प्रश्न है बच्चों सत्रह, माँ घर में लड्डू बना रही है, उन्हें दस दस लड्डू के डिब्बे बनाकर पड़ोस में बांटने हैं। थाल में सत्ताईस लड्डू है, चलो माँ के साथ हम भी लड्डू के डिब्बे बनाएं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। ये बच्चों आपका एक अंक का प्रश्न है। तो देखिए बच्चों, घर में माँ लड्डू बना रही है, दस दस लड्डू के डिब्बे बनाकर पड़ोस में बांटने हैं। थाल में बच्चों कुल कितने? सत्ताईस लड्डू माँ ने बनाए हैं। चलो माँ के साथ हम भी लड्डू के डिब्बे बनाएं। कितने घरों में लड्डू बटे, कितने लड्डू बचे, आपको यहाँ बताना है। अगला प्रश्न है अठारह, गिनिए और मिलान करके लिखिए। ये बच्चों आपका दो अंकों का प्रश्न है। वस्तु आपको दी गई है, गोल वस्तु कितनी है, लंबी वस्तु कितनी है, गोल व लंबी वस्तुएं कितनी हैं और चपटी वस्तुएं कितनी हैं। तो बच्चों आपको इनको मिलान करके यहाँ लिखना है। इस तरह से बच्चों आप सभी को अपनी WORKSHEET को हल करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा हो तो आप सभी लाइक बटन दबा करके वीडियो को ज़रूर लाइक करें। ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों वीडियो को आप सभी अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उन्हें भी इससे मदद मिल सके। और बच्चों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें जिन्होंने भी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।